आपके पास realme p1 है, p1 Pro है या फिर कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप सिम कार्ड का जो लॉक है उसको आप कैसे रिमूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं या फिर दोबारा से सेटअप कर सकते हैं। किसी भी सिम को प्रोटेक्ट करने के लिए उसको लॉक करने की ज़रूरत होती है, तो इसके लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का। इस पे क्लिक कर लेंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, स्क्रॉल करना है। सिम लॉक का ऑप्शन है, क्लिक कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सिम टू पे मेरे फ़ोन में आ, सिम पे लॉक लगा हुआ है, जैसे कि देख सकते हैं ऑन है। इस पे क्लिक करोगे तो आपको चेंज करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो पहले तो करंट वाला लॉक एंटर कर लेना है जो आपने आ, सेट किया हुआ है, चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे नया सिम कार्ड हम आ, नया सिम पिन सेट कर सकते हैं। तो अब मैं सेट कर लूँगी one two three four check mark. दोबारा से एंटर करना है one two three four check mark. ये तो हो गया कि हमने चेंज कर लिया सिम पिन। ठीक है, अब रिमूव करना है तो रिमूव करने के लिए आप इस पे गए, बंद किया और जो हमने अभी सेट किया था ना रिसेंट में वही एंटर कर लेंगे one two three four check mark. तो देख सकते हैं sim card lock हट चुका है, बंद हो गया है। और सेम प्रोसेस देख सकते हैं सिम वन में भी लॉक नहीं लगा हुआ है। अब किसी को सिम में लॉक लगाना है तो वो कैसे लगा सकता है, तो कोई भी सिम सेलेक्ट कर लोगे, इसे ऑन कर दोगे, आपके सामने सेम इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसको ऑन कर दिया। अब अपने तरीके से जो भी आपको सेट करना है सिम पिन वो सेट कर लोगे। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं सेट कर देती हूँ one two three four check mark. देख सकते हैं सेट हो गया है। तो ऐसे करके आप सेट कर सकते हैं। बाकी रिमूव करने के लिए तो वही सेम अपना पिन डाल देना है, इसको चेक मार्क कर देंगे, बंद हो जाएगा। तो ऐसे कर, करके आप सिम कार्ड को लॉक अनलॉक या फिर चेंज कर सकते हैं। मिलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।